नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत अभिनंदन मेरे चैनल में राशिफल 2019 के इस एपिसोड में। मैं बात कर रहा हूं DHANU rashi की, और माह के आरंभ में ही आपकी राशि में अर्थात फर्स्ट हाउस में शनि और केतु विद्यमान है। इसका अर्थ है आपको शनि की साढ़े साती का सेकंड फेज अभी चल रहा है। 24 जनवरी 2020 को शनि का सेकंड फेज समाप्त हो जाएगा और थर्ड फेज आरंभ हो जाएगा। थर्ड फेज के बारे में कहावत है, थर्ड फेज के बारे में मान्यता है कि व्यक्ति की सारी समस्याएं धीरे धीरे यहाँ पर समाप्त हो जाती है और जब शनि की साढ़े साती समाप्त होने लगती है तो उसकी सारी समस्याएं भी उसके साथ समाप्त हो जाती है। अर्थात आपको नई ऊंचाइयां, नए सोर्सेज, नई सफलताएं, नया पाथ, ये सब कुछ 17 जनवरी 2023 से देखने को मिलेगा। उसके पहले आप सारी समस्याओं को समाप्त कर चुके होंगे। इसका मतलब यही है 24 जनवरी 2020 से आपकी लाइफ में समस्याएं समाप्त होनी स्टार्ट हो जाएंगी। यदि 100 है तो 99, 98, 97 इस ढंग से आपका क्रम चलेगा, लेकिन आपकी समस्याएं धीरे धीरे कम हो जाएगी, ये बात पक्की है। फर्स्ट हाउस में ही केतु है, तो केतु का अर्थ है अपने ऊपर ज़्यादा ध्यान देना। जहां पर भी केतु रहेगा उस भाव की लालसा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। व्यक्ति अपने रूप रंग, अपने पहनावे को, अपने शारीरिक बल को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देगा, अपने आप को ज़्यादा रूप रंग निखारने में लग जाएगा। यह बात यहाँ पर होगी। 5 नवंबर 2019 को बृहस्पति भी यहीं आ जाएंगे, अर्थात राशि भाव में ही आ जाएंगे। ऐसी स्थिति में राशि भाव में आते ही फिफ्थ हाउस पर, सेवंथ हाउस पर और नाइन्थ हाउस पर बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, जो कि बहुत ज़्यादा शुभ है। जो भी आपकी समस्या थी, जो भी आपकी कंप्लेंट थी कि DHANU rashi के बाद में आप कभी अच्छा बोलते ही नहीं हो, लेकिन यहाँ पर मैं आपके लिए अच्छा ही अच्छा बोलने वाला हूँ। अब सारी नेगेटिविटी, जो भी वास्तविकता थी पहले कि आपका समय अच्छा नहीं था, तो अब बोलना पड़ेगा कि आपका समय अच्छा आ चुका है। तो एक प्रकार से आपकी सारी समस्याएं जो थी DHANU rashi वालों की कि आप सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव बोलते हैं, ऐसा नहीं है। राशि से सेवंथ हाउस में राहु है, राहु उच्च राशि का है और राहु का मतलब है प्लानिंग करना, अपने व्यूज़ और आइडियाज़ को यूज़ करना। तो जो आपका जीवन साथी है वो अपने दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, जो प्रेम प्रसंग में है वो अपने दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे या अपने व्यूज़ आइडियाज़ आपको प्रदान करेंगे। राशि से इलेवेंथ हाउस में सूर्य है, भाग्य का अधिपति होकर के सूर्य का इलेवेंथ हाउस में जाना बहुत ज़्यादा बलवान है, बहुत ज़्यादा शुभ है। 10 नवंबर को मंगल भी यहाँ पर आ जाएंगे, तो ऐसी स्थिति में मंगल इससे पहले 10 नवंबर से पहले राशि से टेंथ हाउस में थे, वहाँ पर कुलदीपक योग की स्थिति थी। सूर्य और मंगल 10 नवंबर को जो ही साथ में हो जाएंगे, आपकी आय की पोजीशन, गेन की पोजीशन बहुत ज़्यादा बलवान हो जाएगी। बुध और शुक्र राशि से ट्वेल्थ हाउस में है, जो कि बहुत ज़्यादा शुभ है, लक्ष्मीनारायण योग है। और साथ ही साथ एक चीज़ बोल सकते हैं कि बुध और शुक्र जहां भी होंगे, व्यक्ति अपने आप को एनालाइजेशन मोड पर लेके चला जाता है, बहुत ज़्यादा तार्किक बन जाता है, हर चीज़ के पीछे क्यूरियोसिटी, जिज्ञासु प्रवृत्ति उसकी बढ़ जाती है।
ये थी ग्रहों की पोजीशन। अब हम बात करते हैं नवंबर 2019 राशिफल के बारे में सेक्टर वाइज। सबसे पहला सेक्टर हमेशा की तरह आपका आय, लाभ और धन और संपत्ति के बारे में। जो तो जहां तक आय की बारी है, आय की बात करते हैं, लाभ की बात करते हैं, गेन की बात करते हैं, एप्रिसिएशन की बात करते हैं, वृद्धि की बात कर सकते हैं, ये सब इलेवंथ हाउस है। तो भाग्य का अधिपति सूर्य ही इलेवंथ हाउस से संबंध जोड़ रहा है, अर्थात भाग्य आपका बलवान है, भाग्यवशात आपको गेन होगा। सूर्य यहाँ पे नीच राशि का है तो भी आपको नेगेटिविटी नहीं मिलेगी। राशि कुंडली में या कोई भी कुंडली में इलेवंथ हाउस ऐसा है जहां पर जाकर के आपको हर ग्रह का फल पॉजिटिव ही मिलता है। एक प्रकार से यहां पे कहावत है कि सांप का जहर जो होता है ना, वो भी दवाई बनाने के काम आता है। तो कोई भी ग्रह हो, चाहे वो नेगेटिव ग्रह हो, चाहे वो राहु हो, केतु हो, मंगल हो, कोई भी ग्रह हो, इलेवंथ हाउस में जाकर के उसका शुभ परिणाम, शुभ फल ही आपको देखने को मिलेगा। तो भाग्य का जो अधिपति है सूर्य, उसका इलेवंथ हाउस में जाना आपको भाग्य से बलवान बना देगा। भाग्यवशात आपके काम होने लग जाएंगे। जो काम में रुकावट थी, जो काम आपके अटके हुए पड़े थे, भाग्यवशात वो भी पूरे होंगे और भाग्यवशात आपकी इनकम भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। 10 नवंबर को मंगल भी यहाँ पर आ जाएंगे, इलेवंथ हाउस में आ जाएंगे। तो एक त्रिकोण का अधिपति फिफ्थ हाउस का लॉर्ड और साथ साथ में ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड मंगल है, वो भी यहाँ पर गेन हाउस में सूर्य से युति करेगा। ऐसी स्थिति में भाग्य एक त्रिकोण है, फिफ्थ हाउस एक त्रिकोण है, दोनों त्रिकोण के अधिपति यहाँ पर इलेवंथ हाउस में होंगे, अर्थात भाग्य और आपका बुद्धि बल, भाग्य के साथ में धार्मिकता, भाग्य के साथ में आपका एप्लीकेशन, भाग्य के साथ में आपकी डे टू डे की इनकम का अधिपति, यह सब कुछ आपको गेन देगा। जो भी आप एफर्ट करेंगे उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। और साथ ही साथ विशेषकर मैं स्पेशली आपको बोल रहा हूं कि आपके आमदनी के जरिए बदल जाएंगे, आपके आमदनी के जरिए बढ़ जाएंगे, रिसोर्सेज ऑफ इनकम और अदर ढंग से भी होने लगेगी। कोई पार्ट टाइम करके, कोई बिजनेस का एक्सपांशन करके, कोई और जॉब वर्क करके, कोई और डील करके, एग्रीमेंट करके, समझौता करके, या कोई न कोई इन्वेस्टमेंट करके। तो नवंबर 2019 में और स्पेशली 16 तारीख तक, 16 नवंबर तक स्थितियां यहां पर ज़्यादा बलवान होंगी। और साथ ही साथ 7 नवंबर को बुध भी यहां पर वापस आ जाएंगे वक्री होकर के, तो आपके कर्म के मालिक और आपकी कुंडली में सेवंथ हाउस के मालिक, सेवंथ हाउस का अर्थ है यहां पर व्यवसाय, सेवंथ हाउस का अर्थ है यहां पर साझेदारी, उनसे भी आपको गेन की स्थिति आ जाएगी। शुक्र ट्वेल्थ हाउस में है, वो एक प्रकार से अच्छे हैं, और शुक्र ट्वेल्थ हाउस में होने का मतलब है एक्सपेंसिव होना, और आदमी पैसा वही खर्च कर सकता है जो कमाता है, जिसके पास में है।
तो एक्सपेंसेस होने चाहिए, खर्च होना चाहिए और व्यक्ति को हमेशा खर्च के बारे में नहीं सोच करके कमाने के बारे में सोचना चाहिए कि मैं और कैसे कमा सकता हूँ, ज़्यादा कैसे कमा सकता हूँ। खर्च तो करना ही पड़ता है, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस, जो भी बिजनेस करेंगे, जो भी काम करेंगे, अपना परिवार चलाएंगे, तब भी खर्च करने में कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। आइए अब बात करते हैं धन और संपत्ति की। संपत्ति का मालिक सेकेंड हाउस का मालिक शनि है, जो कि अपने से ट्वेल्थ हाउस में है। शनि की तीसरी दृष्टि जरूर पराक्रम भाव पर है, लेकिन शनि की सातवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर है और उसकी दसवीं दृष्टि कुंडली में दसम भाव पर है, कर्म भाव पर है। ऐसी स्थिति में आपको इन्वेस्टमेंट के मामले में बहुत सोच समझ करके आगे बढ़ना चाहिए। हो सकता है, हो सके तो किसी न किसी एक्सपर्ट से सलाह कीजिए, उसके बाद में इन्वेस्टमेंट कीजिए। जो लोग भी लैंड और बिल्डिंग में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या कोर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो मंगल 25 दिसंबर 2019 तक राशि से इलेवेंथ हाउस में होकर के सेकंड हाउस पर उच्च की दृष्टि डालेगा। ऐसी स्थिति में ज़्यादा बलवान पोजीशन है, लेकिन फिर भी आपने अपने घर वालों से या अपने जो बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, घर में जो भी पेरेंट्स हैं, उनसे सलाह मशवरा करके ही आगे डिसीजन लेना चाहिए, आगे सलाह लेकर ही निर्णय लेना चाहिए, अकेले निर्णय लेने से बचना चाहिए। शनि की साढ़े साती में यह भी कहा जाता है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, समय जब खराब होता है तो बुद्धि साथ नहीं देती है, तो अकेले की बुद्धि पर इस्तेमाल नहीं करें, अपने आप को सही नहीं माने, दूसरों से भी विचार विमर्श कर लें, उसके बाद में निर्णय करें, तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। शुक्र 21 नवंबर 2019 को अगली राशि अर्थात DHANU rashi में चले जाएंगे। तब इलेवेंथ हाउस अर्थात गेन की स्थान का स्वामी, लाभ भाव का स्वामी शुक्र राशि से संबंध जोड़ेगा, बृहस्पति से संबंध जोड़ेगा, शनि से संबंध जोड़ेगा। शनि और शुक्र मित्र हैं। शुक्र और केतु जब साथ में हो जाएंगे तो केतु शुक्र की स्थिति को बलवान बना देगा, अर्थात उसकी वासना की पोजीशन को और ज़्यादा एक्सीड कर देगा। ऐसी स्थिति में सेल्फ कंट्रोल की आवश्यकता पड़ेगी। आइए अब बात करते हैं अगले सेक्टर की, वह है आपके परिवार का सुख, भूमि और भवन का सुख। बहुत समय के बाद में अर्थात लगभग एक साल से ज़्यादा स्थिति हो चुकी होगी कि ये सिचुएशन आई है कि अब आप परिवार में आराम महसूस करेंगे, परिवार में राहत महसूस करेंगे और परिवार का सुख महसूस करेंगे, क्योंकि फोर्थ हाउस का लॉर्ड बृहस्पति लग्न में आ चुका है, अपनी मूल त्रिकोण राशि में आ चुका है। ऐसी स्थिति में बृहस्पति आपको राहत देंगे, जो पहले आपको सिर्फ और सिर्फ डिप्रेस कर रहे थे, हैरेस कर रहे थे, परेशान कर रहे थे, गृहस्थ सुख से, संतान सुख से, आमदनी से, रिसोर्सेज ऑफ इनकम से आपका पैसा ज़्यादा खर्च हो रहा था, लेकिन इनकम के मामले में आप संतुष्टि नहीं थे, ना घर और परिवार से आप संतुष्ट थे। लेकिन अब तो संतुष्टि आ चुकी है, अब तो स्टार्टिंग हो चुकी है और आने वाला महीना अर्थात नवंबर 2019 और दिसंबर 2019 आपको काफ़ी ज़्यादा बेटर फील कराएंगे। और इससे भी ज़्यादा अच्छी स्थिति जब होगी जब 29 मार्च 2020 को बृहस्पति अगली राशि में चले जाएंगे अतिचारी होकर के, और ये स्थिति आपके लिए बेटर है, एक प्रकार से ट्रेलर है।
कि 2020 के नवंबर से जब बृहस्पति अपनी नीच की राशि में अर्थात अपनी अगली राशि मकर राशि में चले जाएंगे एक वर्ष के लिए, उससे पहले ही तीन माह आपको देखने को मिल जाएंगे कि आपको फाइनेंशियली स्थिति और ज़्यादा बेटर कैसे हो सकती है, कैसे होने वाली। राशि से सेकंड बृहस्पति जब भी होगा, जब भी फाइनेंशियली गेन होगा, रिसोर्स ऑफ इनकम आपके बढ़ेंगे, परिवार का सुख आपको मिलेगा, खानदान का सुख आपको मिलेगा, वाणी आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी, वाणी मीठी हो जाएगी और बहुत अच्छे ढंग से आप डीलिंग करेंगे, बहुत अच्छे ढंग से आप व्यवहार करेंगे। तो बृहस्पति राशि में आए हुए आपके लिए शुभ हैं और अगली राशि में जाना और ज़्यादा बेटर है और ज़्यादा शुभ है। और एक प्रकार से आपकी किस्मत अच्छी है कि आपको 2020 के नवंबर में जो देखने को मिलने वाला था वही ट्रेलर आपको पहले ही देखने को मिल जाएगा। और वो ट्रेलर भी छोटा नहीं है, वो ट्रेलर भी तीन माह का ट्रेलर है। उनतीस मार्च से लगा करके 30 जून तक, अप्रैल, मई और जून, ये तीनों महीने लगभग 90 दिन आपको बृहस्पति के सेकंड हाउस में प्रवेश के, सेकंड हाउस में स्थित होने के आपको परिणाम देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा बेटर है। बृहस्पति फोर्थ हाउस का लॉर्ड होकर के लग्न में होना, चाहे शनि की साढ़े साती उसके बावजूद भी बृहस्पति फोर्थ हाउस के लॉर्ड होकर के लग्न में होने के बावजूद भी, शनि की साढ़े साती होने के बावजूद भी मैं स्थिति आपके लिए पॉजिटिव बोल रहा हूं। परिवार का सुख मिलेगा, सारे परिवार वालों को कोई न कोई उपहार देकर के खुश करेंगे। बहुत समय के बाद में आपके परिवार में चहलकदमी होगी, या ये बोल सकते हैं खुशियों का वातावरण होगा, खुशियां वापस आपके घर के दरवाजे पर दस्तक देगी और आपका आंगन हंसेगा, मुस्कुराएगा। भूमि, भवन और वाहन की बात करें, जैसा कि मैंने अभी बोला है कि 24 जनवरी 2020 को शनि अपनी अगली राशि में चले जाएंगे, अर्थात अगली राशि का मतलब है मकर राशि में चले जाएंगे। शनि की साढ़े साती का थर्ड फेज स्टार्ट हो जाएगा, वहां से प्रॉब्लम अपने आप में कम होने लगेगी। और शनि जो ही सेकंड हाउस में जाएंगे, उनकी थर्ड दृष्टि फोर्थ हाउस पर पड़ेगी, भूमि, भवन और वाहन सुख पर पड़ेगी। ऐसी स्थिति में आपको यदि कोई फ्लैट खरीदना है, कोई ज़मीन खरीदनी है, कोई भी प्रॉपर्टी पर इन्वेस्टमेंट करना है, तो थोड़े समय तक रुकना चाहिए। 24 जनवरी 2020 तक एटलीस्ट रुकना चाहिए। लेकिन यदि कोई बहुत ज़्यादा अर्जेंट है तो कोई दिक्कत नहीं है, अपने पेपर अच्छे ढंग से चेक करा दीजिए। कोई न कोई बैंक में छोटे से छोटा लोन अगर मिलता है, 1 करोड़ की प्रॉपर्टी है, कोई बात नहीं, 5 लाख रुपए का लोन ले लीजिए, 2 महीने के लिए रखिए, उसके बाद में लोन को वापस चुका दीजिए। लेकिन आपके पेपर की चेकिंग आप कोई भी लॉयर के पास जाएंगे उससे ज़्यादा बैंक वाले आपके लिए वो काम करेंगे, उसकी पूरी चेन चेक करेंगे और ये आपके लिए बेटर है। छोटे से खर्चे में आपका पूरा काम हो जाएगा, आप कोई भी नेगेटिविटी में नहीं फंस पाएंगे, कोई भी आपके साथ में फ्रॉड या चीटिंग नहीं हो पाएगी, ये बात श्योर हो जाती है। इसलिए अगर कोई अर्जेंट है, सही डील मिल रही है और आप कोई स्विच ओवर करना चाहते हैं और आपको लगता है इससे अच्छी डील नहीं मिल पाएगी, सही समय है, तो समय नेगेटिव नहीं है, समय इससे अच्छा आने वाला है। अच्छा समय आने का मतलब है आप अपने आप को अपग्रेड कर सकते हैं, जो आप चाहते थे उससे बेटर जगह पे, बेटर प्रॉपर्टी, बेटर दाम में आपको मिल सकती है।
यदि आपकी कोई ऐसी मंशा है तो आप आगे बढ़ सकते हैं और 24 जनवरी तक वेट करेंगे तो इससे ज़्यादा अच्छी प्रोग्रेस, इससे ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टी, इससे ज़्यादा अच्छी स्ट्रेंथ आपको मिलेगी। जहाँ तक वाहन की बात है, वाहन आप यदि खरीदना चाहते हैं अपने लिए, स्पेशली संतान के लिए, तो आपको आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन वाहन का कलर आप क्रीम कलर या गोल्डन कलर, जितना लाइट कलर लेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि फोर्थ हाउस का लॉर्ड बृहस्पति है और बृहस्पति का कलर पेल येलो है, अतः येलो कलर, गोल्डन कलर जो होता है वो बृहस्पति का कलर है, उस ओर आप जा सकते हैं। तो सब मिला करके ये जो स्थिति है वो आपके लिए काफ़ी बेटर है, पारिवारिक सुख की स्थिति और साथ ही साथ भूमि, भवन और वाहन की स्थिति। यदि इंतजार करेंगे तो और ज़्यादा बेटर रिजल्ट पाएंगे। आइए अब बात करते हैं शिक्षा की और साथ ही साथ संतान सुख की। तो शिक्षा से पहले मैं आपको संतान सुख की सूचना देना चाहता हूं, आपको खुशखबरी देना चाहता हूं कि जो लोग काफ़ी समय से सिर्फ और सिर्फ सोच रहे थे कि हमको अपना परिवार आगे बढ़ाना है, हमको बच्चों के बारे में सोचना है, तो वो समय आ चुका है। आपको अपने परिवार को आगे बढ़ाने के बारे में सोचना चाहिए। जो भी DHANU rashi की महिलाएं हैं, जो भी बहनें हैं, जो भी बेटियां हैं, यदि वो अपने परिवार को आगे बढ़ाना चाहती है तो यह समय आपके लिए उपयोगी है। आपको परिवार के बारे में सोच करके गर्भ धारण करने के बारे में सीरियसली आगे बढ़ना चाहिए, सोचना चाहिए, क्योंकि बृहस्पति की शुभ दृष्टि आपकी राशि कुंडली में संतान भाव पर है, सप्तम भाव पर भी है, भाग्य भाव पर भी है। तो भाग्यवशात आपको जो संतान मिलेगी वो आपके भाग्य को वृद्धि करने वाली मिलेगी, आपके भाग्य को और उन्नत करने वाली मिलेगी। अतः संतान हर मामले में आपकी आकांक्षाओं पर खरी उतरेगी। सही समय पर कंसीवमेंट हो तो आप ये सोच सकते हैं कि हर चीज़ का जो भी बीजारोपण होता है वो यदि शुभ मुहूर्त में हो जाए तो वो वृक्ष बहुत ज़्यादा अच्छा फलता है। व्यक्ति की कुंडली तो जब उत्पन्न होगा तब बनेगी, लेकिन ये जो समय काल है गर्भ धारण करने का, ये ग्रहों की जब अच्छी स्थिति हो तो और ज़्यादा बेटर हो जाता है। अब बात करते हैं शिक्षा की। शिक्षा का अधिपति मंगल है। 10 नवंबर 2019 को मंगल राशि से इलेवेंथ हाउस में चला जाएगा। आपके राशि कुंडली में शिक्षा भाव का अधिपति, बुद्धि भाव का अधिपति गेन स्थान में जाकर के आपको और बलवान बना देगा, गेन से, सक्सेस से, सफलता से। तो जो भी टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं, जो भी टेक्निकल लाइन के स्टूडेंट हैं, चाहे वो कंप्यूटर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई भी चीज़ के स्टूडेंट हो, या मेडिकल साइंस में सर्जन बनने वाले लोग हों, कोई न कोई पुलिस विभाग से संबंधित एग्जाम देने वाले लोग हों, या आर्म्स एंड एमुलेशन की कोई ट्रेनिंग करने वाले लोग हों, इस स्थिति में समय काल आपको शुभता दे रहा है, आपको पॉजिटिविटी दे रहा है, आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहा है। यह समय आपके लिए हर मामले में बहुत ज़्यादा शुभ है, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है। जो भी इंटरव्यू देना चाहते हैं वो इंटरव्यू आपका अच्छा रहेगा। एग्जाम देना चाहते हैं वो एग्जाम अच्छा होगा। और नवंबर माह में क्योंकि मंगल स्टेटिक्स का मालिक है, आंकड़ों का मालिक है, और बृहस्पति की बात करें तो बृहस्पति फाइनेंस का मालिक है। जो एमबीए इन फाइनेंस कर रहे हैं, या जो सीए कर रहे हैं उनका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो एग्ज़ाम आपके लिए काफ़ी बेटर होगा। काफ़ी समय के बाद में मैं आपको सारी चीज़ें पॉजिटिव बोल रहा हूँ। जो लोग भी पोस्ट ग्रेजुएट का एग्ज़ाम दे रहे हैं अर्थात पोस्ट ग्रेजुएट से ऊपर की कोई पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे वो मास्टर की डिग्री कर रहे हैं, चाहे वो रिसर्च कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उन लोगों को सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल रिजल्ट्स मिलेंगे। अब आती है संतान से सुख की बात। तो संतान का अधिपति मंगल है जो कि बहुत अच्छी पोजीशन में है, तो इससे आपको संतान से सुख होगा, संतान की सक्सेस से आप प्रसन्न होंगे और आपको संतान के ऊपर ज़्यादा केयर करने की, ज़्यादा ध्यान देने की, उनके पीछे पड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आपको पढ़ना चाहिए, आपको सीरियस होना चाहिए, ऐसी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। संतान से सुख और संतान खुद अपने आप ज़्यादा सीरियस होकर के स्टडी कर रही है, अर्थात उनकी लाइन ऑफ सक्सेस उनको और ज़्यादा आगे बढ़ने को प्रेरित कर रही है। यह माह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर है। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं की। स्वास्थ्य का अधिपति शुक्र है जो कि ट्वेल्थ हाउस में है, तो यहाँ पे सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अर्थात रोग और शत्रुओं का, रोग और शत्रु जो भी है वो संबंधी नाश से जोड़ रहे हैं। इसका अर्थ है कि रोग और शत्रुओं का नाश स्वतः ही हो जाएगा। तो 21 नवंबर 2019 तक तो सिचुएशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर है। उसके बाद में सिचुएशन उससे ज़्यादा बेटर आप बोल सकते हो। 21 नवंबर के बाद जब शुक्र भी राशि लग्न में चले जाएंगे तो चार ग्रहों का योग हो जाएगा, बृहस्पति, केतु, शनि और शुक्र सब के सब एक ही घर में अर्थात आपकी राशि में, भाव में, फर्स्ट हाउस में, लग्न में ही विराजमान होंगे। तो रोग से आपको कोई भी घबराने की जरूरत नहीं, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है और ना ही शत्रुओं से परेशान होने की जरूरत है। उनसे आपको दो दो हाथ करने की जरूरत नहीं महसूस होगी, क्योंकि ये समय आपको आगे बढ़ने की ओर प्रेरित करता रहेगा। आपकी स्पीड इतनी होगी कि शत्रु शायद आपके आसपास या आपके कंपटीटर्स, आपके एनिमी, आपसे द्वेष रखने वाले आपके आसपास भी फटक नहीं पाएंगे। आइए अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की और साथ ही साथ आपके प्रेम प्रसंगों की। जो भी कोई रिलेशनशिप में है, जो भी गाढ़ी मित्रता में है, जो भी अपने आगे आने वाले जीवन में अपना जीवन साथी एक प्रकार से ढूंढ रहे हैं, उन लोगों के लिए यह माह काफ़ी ज़्यादा बेटर है, काफ़ी ज़्यादा शुभ है, या ये बोल सकते हैं आपकी आकांक्षाओं को, आपकी इच्छाओं को पूरा करने वाला है। एक विशेष बात आपको इस माह में देखने को मिलेगी कि आपका खोया हुआ प्यार आपको वापस मिलने की संभावनाएं प्रबल है। अतः जो लोग रिलेशनशिप में थे, जो लोग अच्छी मित्रता में थे, अपने आगे बढ़ने वाले फ्यूचर के लिए सपने देख रहे थे और किसी कारण से उनके बीच में कहासुनी होगी, मनमुटाव हो गया और वो अलग हो गए, अपना अपना रास्ता उन्होंने अलग कर दिया, लेकिन वापस एक चौराहे पे आकर के आपके रास्ते वापस मिलेंगे, आप वापस मित्रता में बढ़ेंगे और वापस आगे बढ़ जाएंगे। अर्थात आपका खोया हुआ प्यार आपको मिलने के संकेत मिल रहे हैं। ऐसी स्थिति में आप उस और भी सकारात्मक सोच रखिए, पॉजिटिव रहिए। जो कुछ भी गलतियां हैं उसको भुला दीजिए, क्योंकि शादी होने के बाद में भी अगर गलतियां हो जाती तो क्या करते।
अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की। बृहस्पति की सातवें घर पर सीधी दृष्टि है। ऐसी स्थिति में बृहस्पति का राशि में प्रवेश आपके जीवन को, आपके दाम्पत्य सुख को, आपके पारिवारिक सुख को महका देगा। जो भी मनमुटाव थे, जो भी स्वास्थ्य से रिलेटेड समस्याएं थी, वो भी अब सब चली जाएगी और सब मिला करके यह माह आप आराम से रोमांटिक वे में, प्रेम प्रसंग के साथ में, या ये बोल सकते हैं कि बहुत पॉजिटिविटी के साथ में आप उनके मनोभावों को समझते हुए, उनकी बात को समझते हुए अपना जीवन यापन करेंगे। एक दूसरे को सुख बांटने की स्थिति इस माह में आएगी। अर्थात आप अपने जीवन साथी का केयर भी करेंगे, बातचीत करके सारे मामले भी सुलझा लेंगे और वापस स्थिति आएगी प्यार की, स्नेह की, अपनत्व की, समर्पण की। यह सब स्थितियां आपको देखने को मिलेगी। जो लोग अविवाहित हैं उन लोगों को यह समय सिंगल से मिंगल होने की और आगे बढ़ने की प्रेरणा दे रहा है। अर्थात आपके जीवन साथी आपके आसपास ही है। जो भी आप एफर्ट कर रहे हैं, जो भी आपके घर वाले एफर्ट कर रहे हैं अपने जीवन साथी को ढूंढने के लिए, तो बहुत ही जल्द, अर्थात जब तक बृहस्पति राशि से फर्स्ट हाउस में है, 29 मार्च 2020 तक आपकी शादी एक प्रकार से फिक्स हो जाएगी, शादी की डेट फिक्स हो जाएगी, आपकी सगाई संबंध तय होने के योग बहुत ज़्यादा प्रबल है। जिन लोगों की ज़िंदगी में पारिवारिक जीवन में एक प्रकार से क्लेश चल रहा है, मनमुटाव चल रहा है, एक प्रकार कटुता चल रही है या एक दूसरे से अलग हो चुके हैं, उन लोगों को मैं सलाह दे रहा हूं कि एक बार वापस मीटिंग करें, वापस बातचीत करें कि ये समय आपके लड़ाई झगड़ों को, आपके आपसी द्वंद्व को सुलझा देने वाला है। सही समय पर सही डिसीजन लेना, सही मीटिंग करना, सही भावनाओं के साथ में एक दूसरे से बात करना आपके लड़ाई झगड़ों को एक प्रकार से समाप्त कर देगा और वापस आपका जीवन पटरी पर आ जाएगा। एक बार कोशिश जरूर करें। यदि जीवन में ऐसी कोई समस्या चल रही है तो उसको सिर्फ और सिर्फ सोच के मत बैठ जाइए कि अब मेरी ज़िंदगी में उसका स्थान कभी आएगा ही नहीं या वापस मेरी ज़िंदगी में प्रवेश नहीं करेगा। ऐसा नहीं होगा। जिस प्रकार मैंने प्रेम प्रसंग के मामले में बोला है खोया हुआ प्यार मिलेगा, तो आपको भी मैं बोल सकता हूँ कि आपको खोया हुआ जीवन साथी, उसका प्यार, उसका स्नेह, उसका अपनत्व वापस मिलने की संभावना है। शादी का बंधन जीवन भर का बंधन होता है, ये कोई टूटने वाला बंधन नहीं है। यदि छोटी सी कोई ठीक कोई गलतफहमी है, मनमुटाव है, उसको आप दूर कर सकते हैं। इस और कोशिश जरूर कीजिए और कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। आइए अब बात करते हैं आपके कैरियर की और आपके पिता के सुख की। कैरियर का स्वामी, साथ ही साथ आपकी राशि कुंडली बिजनेस भाव का स्वामी, साझेदारी का स्वामी बुध है। बुध जो कि शुक्र के साथ में है और शुक्र के साथ में बुध हमेशा बलवान माना जाता है, शुभ माना जाता है।
सात नवंबर को बुध राशि से इलेवेंथ हाउस में आ जाएंगे, अर्थात शुक्र की राशि में आ जाएंगे, तब आपके लिए कैरियर की संभावनाएं और ज़्यादा बलवान हो जाएगी और ज़्यादा पॉजिटिव हो जाएगी। साथ ही साथ जो लोग ट्रेडिंग का या टेलीकॉम सेक्टर का, म्यूजिक से related, agency business, commission and brokerage, कागज, कपड़ा, प्रिंटिंग, टेक्सटाइल, इससे रिलेटेड काम करने वाले लोग हैं, उन लोगों को सक्सेस ज़्यादा मिलेगी या इंप्रूवमेंट ज़्यादा हो जाएगी। जो लोग स्टेशनरी का काम करते हैं या प्रिंटर्स का काम करते हैं, वो लोगों को भी काम अच्छा मिलेगा, उनका जॉब वर्क अच्छा चलेगा या उनका गेन बढ़ जाएगा। एक प्रकार से मैं ये बोलना चाहता हूं कि मंदी का मौसम आपके लिए समाप्त हो जाएगा। जो मंदी चल रही थी वो मंदी आपको परेशान नहीं करेगी, आप मंदी के रास्ते से बाहर आ जाएंगे और आप अच्छी ग्रोथ पकड़ लेंगे। आपके जो भी आइडियाज़ हैं, जो भी व्यू है, आपकी प्लानिंग है, वो आपको आगे बढ़ा देगी, आपको सक्सेस के राह पर ले आएगी। जो लोग जॉब कर रहे हैं, नौकरी पेशा हैं, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर में हैं, यदि गवर्नमेंट सेक्टर में हैं तो आपको 16 दिसंबर तक बहुत ज़्यादा सावधान रहने की सलाह देना चाहता हूं, जब तक कि सूर्य आपकी राशि कुंडली में अर्थात DHANU rashi में ना आ पाए। सबसे पहले 16 नवंबर तक तो सूर्य यहीं नेगेटिव है, नीचे राशि के हैं, गेन में अच्छे हैं, लेकिन सूर्य गवर्नमेंट सेक्टर का अधिपति भी है ऐसी स्थिति में, और उसके बाद में सूर्य राशि से ट्वेल्थ चले जाएंगे, तब आपने थोड़ा सा अपने आप को केयरफुल रखना है, आपसे कोई भी ऐसी गलती ना हो पाए कि आपकी नौकरी पर बात बन पाए या लोग साजिश करके आपको फंसा ना दें। ऐसी स्थिति में आप अपने ऊपर सेल्फ कंट्रोल ज़्यादा रखेंगे। एक छोटी सी गलती की संभावना या छोटा सा लालच आपको बहुत बुरी ढंग से फंसा सकता है, बहुत बुरे ढंग से आपको प्रताड़ित कर सकता है, पीड़ित कर सकता है, अपमानित कर सकता है। ये जरूर ध्यान दीजिएगा। बाकी जो गवर्नमेंट सेक्टर के अलावा नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए समय ठीक है, आपको आने वाले समय में और ज़्यादा प्रोग्रेस और ज़्यादा ग्रोथ मिलने वाली है। और जो भी लोग अपनी जॉब को स्विच ओवर करना चाहते हैं, नौकरी चेंज करना चाहते हैं, तो कोई बात नहीं, एफर्ट कीजिए। उस एफर्ट का रिजल्ट आपको 29 मार्च 2020 से पहले पहले मिलने वाला है। स्पेशली जो लोग एमएनसी में काम करने वाले हैं, जो लोग इंडिया में काम कर रहे हैं कोई फॉरेन कंपनी में, लेकिन उनको बाहर जाने की इच्छा है, हेड ऑफिस में जाकर के ट्रेनिंग करने की इच्छा है या थोड़े समय के लिए उनको बाहर जाने की इच्छा है, यह आपकी आकांक्षा, यह आपकी इच्छा पूरी होने का योग है, पूरी होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा प्रबल है। आपको उस ओर आगे बढ़ना चाहिए, एफर्ट करना चाहिए। जो लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस कर रहे हैं, जिन लोगों का कामकाज बाहर के देशों में भी है, उन लोगों को जबरदस्त सक्सेस, शानदार उपलब्धि, शानदार अचीवमेंट एंड प्रोग्रेस मिलने वाली है। उनका जो असफलता का दौर काफ़ी पीछे छूट चुका है। अब सिर्फ और सिर्फ आपने सक्सेस देखनी है। अगले आने वाले तीन साल तक आपकी सक्सेस की गाड़ी को कोई रोकने वाला नहीं है। हाईवे आपके पास में है और उसके बाद में आपकी लाइफ का golden time period, dreams come true जिसको बोलते हैं, वो 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च 2025 तक आपको देखने को मिलेगा।
अर्थात आपकी लाइफ में अब सिर्फ और सब सक्सेस है। एक प्रकार से आपका पाथ जिसको बोलते हैं वो पाथ लाइमलाइट में है, अर्थात उस रास्ते के दोनों तरफ सैकड़ों वाट के बल्ब लग रहे हैं, इसलिए अंधेरा कहीं पर भी नहीं है। आप बहुत तेजी से आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए सोचिए, बड़ा सोचिए, प्लान बड़ा कीजिए और जितना बड़ा प्लान करेंगे उतनी ही बड़े आपके कदम होंगे, उतनी ही स्पीड आपकी बढ़ जाएगी, क्योंकि जब सक्सेस का एक धागा मिल जाता है तो दूसरे धागे पर पहुंचने में कोई तकलीफ नहीं होती है। तो समय आपके साथ में, समय समय आपका साथ दे रहा है, इसलिए आपको आगे बढ़ना चाहिए। अब बात करते हैं यात्राओं की, आपकी लाइफ में ट्रैवलिंग की। नवंबर 2019 में आपकी ट्रैवलिंग क्या कहती है, उससे कितनी सक्सेस आपको मिलेगी। शुक्र ट्वेल्थ हाउस में है, 21 नवंबर 2019 तक यहीं रहेंगे। ऐसी स्थिति में जो भी आपकी ट्रैवलिंग होगी वो ट्रैवलिंग लग्जरियस ट्रैवलिंग ज़्यादा होंगी, अर्थात अपनी खुशियों के लिए, मौज मेले के लिए, आमोद प्रमोद के लिए, या ये बोल सकते हैं कि एक प्रकार से रोमांटिक ट्रिप वाली बात हो जाएगी कि आपने दीपावली तक बहुत ज़्यादा काम कर लिया, जो भी आपके टारगेट थे वो आपने पूरे कर लिए और अब आपको आराम करने की बारी है, अब आपको खुशियाँ बटोरने की बारी है, या ये बोल सकते हैं कि आपने बहुत अच्छी छुट्टियाँ बितानी, क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है, इसलिए आप बाहर जाएंगे। तो यह माह आपकी ट्रैवलिंग के लिए बहुत अच्छा है। आप एक्सपेंसेस करेंगे, जितना एक्सपेंसेस करेंगे आपको उसका दुख नहीं होगा, आपको उसका कोई भी ऐसा अफसोस नहीं होगा कि मैंने इतना पैसा खर्च कर दिया, क्योंकि आपने ही कमाया है और आप अपने ऊपर, अपने परिवार के ऊपर, अपने जीवन साथी, अपने बच्चों के ऊपर ही खर्च कर रहे हैं और खर्च करना चाहिए। बहुत ज़्यादा पैसा इकट्ठा कर लेंगे और कभी मुसीबत आई तो जो पैसा आपने इकट्ठा किया है वो ही तो साफ हो जाएगा, जो आपने खर्च कर लिया वो तो आपका अपना है। जो आपने खुशियां बटोर ली है, जो आपने मेमोरीज इकट्ठी कर ली है, जो आपने यादें इकट्ठी कर ली है, जो आपने रोमांटिक पल अपने जीवन साथी के साथ में बिता दिए हैं, वो आपकी पूंजी है, वो आपकी कैपिटल है, वो कोई आपसे ले नहीं सकता, वो कोई आपसे छीन नहीं सकता। इसलिए एक्सपेंसेस कीजिए, अपने ऊपर कीजिए, अपने परिवार के ऊपर कीजिए और कभी अफसोस मत कीजिए, क्योंकि पैसा खर्च करने के लिए ही कमाया जाता है। आइए अब बात करते हैं विशेष उपायों की। जब किसी लड़की का, कन्या का विवाह समय पर नहीं हो पाए, तब ऐसी स्थिति में बहुत घबराहट होने लगती है, बहुत चिंता होने लगती है। ऐसी स्थिति में आप क्या उपाय करें? एक छोटा सा उपाय है, वो अच्छे ढंग से समझ लीजिए और मान्यता है कि इस उपाय को करने से विवाह में आने वाली बाधाएं स्वतः दूर हो जाती है। शुक्ल पक्ष में किसी गुरुवार को जिस कन्या का विवाह नहीं हो रहा है उसको बृहस्पतिवार के दिन प्रातःकाल उठ करके स्नान करनी है, सिर भी धोना है। ध्यान से सुनिएगा कि आपने स्नान करनी है, सिर भी धोना है, अर्थात बालों को भी धोना है। पीले वस्त्र पहन लेने हैं, जो भी आपके पास में अवेलेबल हो पीले वस्त्र वो आपने पहनने हैं। फिर आपने बेसन को घी में सेक करके उसमें बूरा मिला करके 108 लड्डू बनाने हैं।
उसको पीले रंग की टोकरी, चाहे वो प्लास्टिक की टोकरी हो या कोई भी दूसरी टोकरी हो, उसमें पीले रंग का कपड़ा बिछा करके उस पर उन 108 लड्डुओं को रखना है। आज जो भी आपकी इच्छा अनुसार हो, जो भी आपकी शक्ति हो, सामर्थ्य हो, वो दक्षिणा आपने उन लड्डुओं के ऊपर रखनी है। यह सारा सामान, ये सारे लड्डू शिव मंदिर में ले जा करके गणेश, पार्वती और शिव जी का पूजन करके मनोवांछित वर प्राप्ति का संकल्प करके किसी ब्राह्मण देवता को या पुजारी महाराज को आपने प्रदान करना है, भेंट दे देना है। इस प्रयोग से विवाह शीघ्र ही होने की संभावना बन जाएगी। और ये उपाय एक बार नहीं, सैकड़ों बार लोगों को बताया गया, सैकड़ों बार लोगों ने किया है और ये उपाय वास्तव में सटीक घटित हुआ है। आप भी एक बार कोशिश करें। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना, अपने परिवार का, घर के बुजुर्गों का और हाँ, अपने जीवन साथी का बहुत बहुत ख्याल रखिए। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।